हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ fryums बनाने की रेसिपी। वैसे तो हम इन्हें मार्केट से भी परचेज़ करके लेके आते हैं, लेकिन आज हम इनसे घर पर ही बनाना बताएँगे और इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं fryums बनाने की रेसिपी। सबसे पहले हमने एक बड़ा बाउल लिया है और उसमें हमने चावल का आटा एक कप डाल दिया। यहाँ पे यहाँ पे हमें करीब दो कप पानी का ऐड करना है। अभी हमने एक कप पानी का ऐड किया है और अच्छे से चम्मच की सहायता से आटे को पानी में मिक्स किया है, जहाँ इसमें एक कप और पानी डाल देना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे कि इसमें कोई लम्स ना पड़े। और धीरे धीरे करके इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है, जिससे कि ये अच्छे से आटा और पानी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। बस ये यहाँ पे हमारा मिलकर तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। अब हमको यहाँ पे ले लेना है एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम इसको डालेंगे और इसको हम पकाएँगे। आपके यहाँ कोई भी बर्तन हो आप वो यूज कर सकते हैं। मैंने सारा बैटर इसमें कढ़ाई में डाल दिया है। अब हमको इसमें सारा डालने के बाद अभी यहाँ पे हमको करीब पाँच कप पानी डाल देना है। दो कप हमने पहले डाल दिया था और पाँच कप अब डालेंगे। टोटल हमें यहाँ पे सात कप पानी डाल देना है एक कप चावल के आटा में। मेज़रमेंट आप ज़रूर याद रखें, जिससे कि हमारे जो fryums हैं बहुत अच्छे बन के तैयार होंगे। यहाँ पे हमने पाँच कप पानी डाल दिया है। अब हम इसको यहाँ पे थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक हमें अपने हिसाब से डाल देना है और नमक को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। ये हमारा नमक अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा और इसको ऐसे घुमाते रहिएगा। और उसके बाद अब हम यहाँ पे गैस पे रख देंगे। गैस पे रखने के बाद अब हमें इसे कंटिन्यू चलाना है, जिससे कि इसमें कोई लम्स ना पड़े। और ये करीब 10 से 15 मिनट हमको धीरे धीरे करके चलाना है, जिससे कि ये थोड़ी देर में थिक होने लगेगा। आप देख सकते हैं हल्का हल्का ये थिक होने लगा है। अब हमें यहाँ पे थोड़ी देर और चलाना है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे बेकिंग सोडा एक पिंच और इसको बेकिंग सोडा को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। जब हमारा ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा और बैटर हमें हल्के से ऐसे हाथों से चलाते रहना है, जिससे कि इसमें कोई लम्स ना पड़े और बैटर हमारा थिक होने लगे। लगभग हमें इसे चलाते चलाते करीब 10 मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे बबल्स आने लगे हैं बैटर में और इसको अभी और थिक करना है, थोड़ी देर और चलाना है। अभी हम इसकी एक पहचान बताएँगे जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि ये बैटर हमारा बिल्कुल बनके तैयार हुआ है। हमें यहाँ पे ऐसे कंटिन्यूसली चलाना है और बस इस टाइम पे हमें एक प्लेट पे लेना है और उसमें थोड़ा सा बैटर डालना है। प्लेट को ऐसे करना है थोड़ा सा रोटेट, जिससे कि बैटर बहेगा नहीं। हमारा ये बैटर बहुत अच्छा सा बनकर तैयार हो गया है घोल। अब यहाँ पे हम गैस को बंद कर लेंगे फ्रेंड्स और कढ़ाई को उतार के साइड रख लेंगे। अब हमें यहाँ पे छोटी-छोटी कटोरियाँ लेनी है और उस कटोरी में गरम-गरम ही बैटर को डाल देना है, जिससे कि हमें बनाते समय कोई प्रॉब्लम ना हो। हमें याद रखें बैटर को थोड़ा सा गर्म ही रखना है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ चार कलर के fryums बनाने जा रही हूँ, इसलिए मैंने पहले कटोरी में इसको करके रख लिया है और मैं दूसरी कटोरियों में भी ये करूँगी। यहाँ मैं चार कलर के बैटर को करूँगी। यहाँ सबसे पहले मैंने यहाँ पर रेड फ़ूड सॉल्ट डाल दिया है और उसमें मैंने ग्रीन डाल दिया है। इनको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। थोड़ा सा कलर हमें ज़्यादा डाल देना है, जिससे कि ये धूप में जब सूखेंगे ना तो इनका कलर थोड़ा सा फेड हो जाता है। थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा जो देखने में बहुत अच्छे लगेंगे। इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इस तरीके से मैंने ये बैटर रेड वाला बना लिया है और दूसरा मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर का ये बना के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं और मार्केट में भी हमें लगभग इन्हीं कलर के मिलते हैं। सारे बैटर को हमने इस तरीके से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। आप देख सकते हैं लाल और ग्रीन देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अब मैं एक गिलास लूँगी और मैंने यहाँ पे यूज किया है एक मजबूत सी पॉलीथीन जो ग्रोसरी में सामान में आती है किचन में। आप चाहें तो यहाँ पे पाइपिंग बैग का भी यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसमें मैंने सबसे पहले ग्रीन कलर का बैटर इसमें डाल दूंगी। बैटर हल्का हल्का गर्म ही होना चाहिए। गर्म से ये रहता है कि हमारी पॉलीथीन से बैटर बहुत अच्छा निकलता है और हमारे जो fryums हैं बहुत अच्छे बनकर तैयार होते हैं। इनको अच्छे से सेट कर लूँगी, इसमें डाल दूँगी और ऊपर से इसको पकड़ के इसके अच्छे से पैक कर लूँगी। आप यहाँ पे रबर का यूज कर सकते हैं और यहाँ पे रबर लगा के अच्छे से इसको पैक कर लेना है, जिससे कि हमारा जो बैटर है fryums बनाने के लिए ये ऊपर से ना निकले और अच्छा सा ये सेट हो जाए। बस ये हमारा ये एक काम तो हमने पूरा कर लिया है। इसी तरीके से मैंने सारे कलर के बैग्स तैयार कर लिए हैं, रेड, ऑरेंज, येलो और ग्रीन। बस ये सारे हमारे तैयार हो गए हैं और हमें ये काम बहुत जल्दी जल्दी कर लेना है। हमें हमने एक प्लास्टिक सीट को बिछा रखा है और यहाँ पे हल्का सा यहाँ पे आपको कट कर लेना है एक कॉर्नर और एक आप मन चाहिए यहाँ पे डिज़ाइन दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे इस तरीके से प्राइम्स बनाया है। आप इस fryums को इस तरीके से आप बनाएं और याद रखें सारे कॉर्नर को आपस से ज़रूर चिपकाएं, जिससे कि ये तलने के टाइम पे अच्छे से सिक जाएं, खुले ना। इस तरीके से हमने ये fryums बनाकर तैयार किए हैं। आप देख सकते हैं मार्केट में बिल्कुल इसी तरीके के fryums मिलकर तैयार होते हैं। अब मैं यहाँ पे एक दूसरे तरीके का fryums बना रही हूँ। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक कप चावल के आटे से आप इतने सारे fryums बनाकर तैयार कर लेंगे। इसी तरीके से मैंने दूसरे कलर का भी fryums बनाया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में और बहुत ही झटपट और बहुत ही आसान तरीके से ये fryums सारे बनकर यहाँ पे तैयार हो गए। इन्हें आप छत पर सुखाइए, करीब दो से तीन दिन में अच्छे से ये सूख कर तैयार हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं एक कप चावल के आटे से कितने अच्छे fryums बनकर तैयार हुए हैं और ये अपने आप सूख कर अलग हो जाते हैं पॉलीथीन से। आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं, बिल्कुल मार्केट की तरह बने हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ एक लाइक आप ज़रूर दीजिएगा। अभी मैं आपको इनको सेक के दिखाऊंगी कि ये सेकने के बाद कितने क्रिस्पी और कितने करारे बनकर तैयार होते हैं फ्रेंड्स। यहाँ मैंने ऑलरेडी तेल को गरम कर लिया था और आप देख सकते हैं ये हमारा सिक्के fryums तैयार हुआ है। ये नमकीन आप बच्चे बड़े किसी को भी दें और अपनी आज की होली को ज़रूर इंजॉय करें। इस तरीके से मैंने सारे fryms को अच्छे से तल लिए हैं और ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही आसान तरीके से ये मैंने बन, बनाना बताए।